हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Exam Tricky में। दोस्तों, आज का जो टॉपिक है वह है भारत के प्रमुख दर्रे, माउंटेन पास। दोस्तों, यह टॉपिक SSC से रिलेटेड जितनी भी परीक्षाएँ होती हैं, चाहे वह सीएचएसएल हो, एमटीएस, सीजीएल और अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम जैसे रेलवे, UPPSC और MPPSC, इनमें सब में एक से दो नंबर में यह टॉपिक जरूर पूछा जाता है। और भी काफ़ी सारे एग्जाम्स हैं जिनमें यह टॉपिक पूछा जाता है। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। दोस्तों, बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा जिससे कि नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सके। और यदि आप हमारे Telegram group से जुड़ना चाहते हैं तो Telegram group का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है और काफ़ी सारी महत्वपूर्ण वीडियोस का लिंक भी वहीं पे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही दिया गया है, वहाँ से आप हमारी और सारी वीडियोस देख सकते हैं। देखते हैं माउंटेन पास, आखिर दर्रा। सबसे पहले दर्रों के बारे में पढ़ने से पहले हम जान लेते हैं आखिरकार दर्रा है होता क्या है। दर्रा होता क्या है? दो पहाड़ों के बीच का मार्ग जो किसी दो भाग या दो देश को जोड़ने का काम करता है उसे हम क्या कहते हैं? दर्रा कहते हैं। दो पहाड़ों के बीच का भाग जो दो भागों को और दो देशों को जोड़ने का काम करता है उसे ही हम दर्रा कहते हैं। देखते हैं, सबसे पहले हमने रखे हैं हिमाचल प्रदेश के दर्रे जो है शिपकिला, रोहतांग और बारालाचा। तो सबसे पहले हम शिपकिला दर्रे के बारे में पढ़ेंगे। शिपकिला दर्रा यह हिमाचल प्रदेश की जास्कर श्रेणी में स्थित है। दोस्तों, कभी भी पेपर में यदि पूछता है तो सीधे यह पूछता है कि शिपकिला दर्रा कहाँ है, तो वह हिमाचल प्रदेश में है। कभी जब बहुत ही टॉपिक जब पेपर कठिन बनाया जाता है तब ये पूछा जाएगा कि शिपकिला दर्रा हिमाचल प्रदेश में कहाँ से कहाँ पर है, तो वह जास्कर श्रेणी में है। यह शिमला को तिब्बत से जोड़ता है। ये क्वेश्चन ये भी उठता है, शिपकिला दर्रा किसको कहाँ से जोड़ता है, तो यह शिमला को तिब्बत से जोड़ता है। दूसरा हमारा दर्रा है रोहतांग दर्रा। रोहतांग दर्रे में देखते हैं इसके बारे में, यह हिमाचल प्रदेश की पीर पंजाल श्रेणी में स्थित है। दोस्तों, रोहतांग दर्रा हिमाचल प्रदेश की पीर पंजाल श्रेणी में स्थित है। इस दर्रे की ऊंचाई लगभग छियालीस सौ इकतीस मीटर है। दोस्तों, इस दर्रे की ऊंचाई छियालीस सौ इकतीस मीटर है। आगे देखते हैं, यह हिमाचल प्रदेश की लाहुल, कुल्लू और स्पीति घाटियों को जोड़ता है। दोस्तों, रोहतांग दर्रा हिमाचल प्रदेश की लाहुल, कुल्लू और स्पीति घाटियों को जोड़ता है। पहला दर्रा हमारा था शिपकिला दर्रा, दूसरा रोहतांग और तीसरा बारालाचा। ये सब कहाँ है? हिमाचल प्रदेश में ही है।
कभी भी आपसे पूछेगा तो सीधे क्वेश्चन उठाएगा कि बारालाचा दर्रा कहाँ है या रोहतांग दर्रा कहाँ है। ये देखते हैं बारालाचा दर्रा कहाँ है। यह यह भी दोस्तों हिमाचल प्रदेश की जास्कर श्रेणी में ही स्थित है। इस दर्रे से लेह व मंडी के बीच का मार्ग गुजरता है। दोस्तों बारालाचा दर्रे से लेह से मंडी के बीच का मार्ग गुजरता है। आगे देखते हैं हम लोग, अब देखेंगे हम लोग उत्तराखंड के प्रमुख दर्रे, जिसमें पहला दर्रा है हमारा माना दर्रा। दोस्तों माना दर्रा यह उत्तराखंड की कुमाऊं पहाड़ियों में स्थित है। दोस्तों माना दर्रा कहाँ है? यह उत्तराखंड में कुमाऊं पहाड़ियों में स्थित है। आगे देखते हैं हम लोग माना, नीति और लिपुलेख, ये तीनों दर्रे जो हैं वह उत्तराखंड के हैं। माना, नीति और लिपुलेख, माना, नीति और लिपुलेख याद कर लीजिएगा, बहुत महत्वपूर्ण दर्रे हैं ये। देखते हैं नीति दर्रा, यह भी कुमाऊं की पहाड़ियों में ही स्थित है। इसमें देखते हैं यह दर्रा तीन सौ नवासी मीटर ऊंचा है। दोस्तों यह दर्रा तीन सौ नवासी मीटर ऊंचा है। माना, नीति और लिपुलेख उत्तराखंड। लिपुलेख दर्रा देखते हैं, यह दर्रा उत्तराखंड की, यह दर्रा जो है उत्तराखंड राज्य में स्थित है। दोस्तों लिपुलेख दर्रा ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये ज़्यादातर पूछा जाता है। लिपुलेख दर्रा कहाँ स्थित हो, तो यह उत्तराखंड में, सीधे सीधे क्वेश्चन इसमें बनता है। आगे देखते हैं हम लोग जम्मू कश्मीर के प्रमुख दर्रे। दोस्तों जम्मू कश्मीर में लगभग पांच दर्रे हैं। देखते हैं पहला कौन सा है, काराकोरम दर्रा। या यह जम्मू कश्मीर राज्य के लद्दाख क्षेत्र में काराकोरम पहाड़ियों में के मध्य से इस, में स्थित है। दोस्तों काराकोरम पहाड़ियों में काराकोरम दर्रा है जो कि जम्मू कश्मीर राज्य में है। यह भारत का सबसे ऊंचा दर्रा है। दोस्तों अगर पूछ देता है कि भारत का सबसे ऊंचा दर्रा कौन सा है तो वह काराकोरम दर्रा है, भारत का सबसे ऊंचा दर्रा। आगे देखते हैं, चीन को जाने वाली सड़क यहीं से बनाई गई है। दोस्तों चीन को जाने वाली सड़क काराकोरम दर्रे से बनाई। काराकोरम दर्रा भारत का सबसे ऊंचा दर्रा है। यह लद्दाख क्षेत्र में काराकोरम पहाड़ियों से के मध्य में स्थित है। दोस्तों काराकोरम पहाड़ियों के मध्य में स्थित है, सबसे ऊंचा दर्रा है और चीन को जाने वाली सड़क यहीं से बनती है, काराकोरम दर्रा। दोस्तों यह मोस्ट इंपॉर्टेंट है, लगा लीजिएगा। आगे देखते हैं, दूसरा दर्रा हमारा आ गया, यही ये भी जम्मू कश्मीर राज्य में जोजिला दर्रा। जोजिला दर्रा, काराकोरम, दूसरा जोजिला। यह दर्रा जम्मू कश्मीर राज्य की जास्कर श्रेणी में स्थित है। दोस्तों यह जम्मू कश्मीर राज्य की जास्कर श्रेणी में स्थित है। इससे श्रीनगर से लेह और कारगिल मार्ग गुजरता है। दोस्तों जोजिला दर्रा से श्रीनगर से लेह और कारगिल मार्ग गुजरता है।
पहला काराकोरम, दूसरा जोजिला और तीसरा बुर्जिला। इसमें देखते हैं, यह श्रीनगर को गिलगिट से जोड़ता है। दोस्तों यह श्रीनगर को गिलगिट से जोड़ता है। कौन? बुर्जिला दर्रा जो है वह श्रीनगर को गिलगिट से जोड़ता है। आगे हम देखते हैं, चौथा दर्रा हमारा है, यह भी जम्मू कश्मीर राज्य में स्थित है। यह जम्मू कश्मीर राज्य के दक्षिण पश्चिम में स्थित है। काराकोरम, बुर्जिला, जोजिला, पीर पंजाल और बनिहाल, ये पाँचों दर्रे जो हैं वह जम्मू कश्मीर राज्य में स्थित हैं। दोस्तों मैं इनको बार बार इसलिए पढ़ रहा हूँ क्योंकि आप इनको याद कर लीजिएगा, ये पूछे जा, जरूर जाते हैं और साथ में अगर याद करेंगे तो आपको याद करने में भी आसानी होगी। दोस्तों ट्रिक्स तो मेरे पास हैं और मैं इसलिए नहीं बता रहा हूँ, जब आप खुद से ट्रिक बनाएंगे तो आपको ज़्यादा याद रहेगा, तो इसलिए खुद से ट्रिक बनाइएगा। आगे देखते हैं हम लोग बनिहाल दर्रा। यह दर्रा जम्मू कश्मीर राज्य में पीर पंजाल श्रेणी में निकलता है। दोस्तों यह दर्रा जो है जम्मू कश्मीर राज्य में पीर पंजाल श्रेणी में निकलता है। यह जो जवाहर सुरंग है वह इसी दर्रे में है। जवाहर सुरंग इसी दर्रे में, बनिहाल दर्रे में ही जवाहर सुरंग है। पहला दर्रा हमारा जम्मू कश्मीर राज्य का था काराकोरम, फिर जोजिला, फिर बुर्जिला, पीर पंजाल और बनिहाल। अब देखते हैं हम लोग सिक्किम के प्रमुख दर्रे। सिक्किम में दो दर्रे हैं, नाथुला दर्रा और जेलेपला दर्रा। नाथुला दर्रे के बारे में हम देखते हैं। नाथुला दर्रा, यह दर्रा सिक्किम राज्य के डोकेग्या श्रेणी में स्थित है। दोस्तों यह दर्रा जो है वह सिक्किम राज्य में डोकेग्या श्रेणी में स्थित है। यह दार्जिलिंग व चुंबी घाटी से होकर तिब्बत जाने का रास्ता है। दोस्तों यहाँ से दार्जिलिंग व चुंबी घाटी से होकर तिब्बत जाने का रास्ता है। और जो नाथुला दर्रा था यह भारत चीन युद्ध जब उन्नीस सौ बासठ में हुआ था तो यह बहुत प्रसिद्ध हुआ था दर्रा। तो ये भी याद कर लीजिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये नाथुला दर्रा। फिर से देख लीजिए, यह सिक्किम राज्य के डोकेग्या श्रेणी में स्थित है। मोस्टली ये पूछा जाता है नाथुला दर्रा कहाँ है, तो वह सिक्किम राज्य में है। आगे देखते हैं जेलेपला दर्रा। दोस्तों नाथुला दर्रा, दूसरा जेलेपला दर्रा, ये दोनों सिक्किम राज्य में हैं। यह सिक्किम राज्य में है। यहाँ से दार्जिलिंग व चुंबी घाटी से होकर तिब्बत जाने का रास्ता है। दोस्तों यहाँ से भी दार्जिलिंग व चुंबी घाटी से होकर तिब्बत जाने का रास्ता है। और आगे देखते हैं हम लोग अरुणाचल प्रदेश के प्रमुख दर्रे। दोस्तों अरुणाचल प्रदेश के प्रमुख दर्रे बोमडिला या प्यांग। इसमें देखते हैं हम लोग, पहला है हमारा बोमडिला दर्रा।
यह अरुणाचल प्रदेश के उत्तर पश्चिम भाग में स्थित है। बोमडिला दर्रा अरुणाचल प्रदेश में है, वो उसका जो भाग है वह उत्तर पश्चिम भाग में स्थित है। इस दर्रे से तवांग घाटी से होकर तिब्बत जाने का मार्ग है। दोस्तों, इस दर्रे से तवांग घाटी से होकर तिब्बत जाने का मार्ग है। आगे यांगयाप दर्रा जो है यह भी अरुणाचल प्रदेश में है। यह दर्रा अरुणाचल प्रदेश के उत्तर पूर्व में स्थित है। यहाँ से चीन के लिए मार्ग जाता है। दोस्तों, यांगयाप दर्रे से चीन के लिए मार्ग जाता है। इस दर्रे के पास ब्रह्मपुत्र नदी भारत में प्रवेश करती है। दोस्तों देख लीजिए, ब्रह्मपुत्र नदी यांगयाप दर्रे के पास भारत में प्रवेश प्रवेश करती है। क्वेश्चन यहाँ से उठ सकता है कि ब्रह्मपुत्र नदी भारत में कहाँ से प्रवेश करती है, तो यांगयाप दर्रे से भारत में प्रवेश करती है। ये भी इंपॉर्टेंट है, याद कर लीजिएगा। इसके बाद देखते हैं तीसरा दर्रा जो है दीफू दर्रा, यह भी अरुणाचल प्रदेश के पूर्व में म्यांमार में स्थित है। दोस्तों, यह अरुणाचल प्रदेश के पूर्व में म्यांमार सीमा पर स्थित है। अरुणाचल प्रदेश के पूर्व में म्यांमार सीमा पर स्थित है। इसके बाद देखते हैं पांगसाड़ दर्रा, यह दर्रा अरुणाचल प्रदेश के दक्षिण पूर्व में म्यांमार सीमा पर स्थित है। तो इस प्रकार से हम लोग लोगों ने अरुणाचल प्रदेश के दर्रे देखे, जो कि थे बोमडिला दर्रा, यांगयाप दर्रा, दीफू दर्रा और पांगसाड़ दर्रा। इसके आगे हम देखते हैं तुजू दर्रा। अब एक एक जो एक एक दो दो दर्रे जो छूटे हुए हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे। तो तुजू दर्रा जो है वह मणिपुर राज्य के दक्षिण पूर्व में स्थित है। जो तुजू दर्रा है वह मणिपुर राज्य के दक्षिण पूर्व में स्थित है। इस दर्रे से इम्फाल से तामू व म्यांमार जाने का मार्ग है। दोस्तों, इस दर्रे से इम्फाल से तांबू व म्यांमार जाने का मार्ग है। आगे देखते हैं थालघाट, भोरघाट, पालघाट। ये दर्रे काफ़ी पूछे आते हैं, तो पहले हम देखते हैं थालघाट के बारे में। थालघाट, यह दर्रा महाराष्ट्र में पश्चिम घाट की श्रेणी में स्थित है। दोस्तों, यह दर्रा जो है थालघाट दर्रा, ये भी महाराष्ट्र में है और भोरघाट भी हमारा महाराष्ट्र में ही है। तो देखते हैं यह दर्रा पश्चिम घाट की श्रेणी में स्थित है। यह पाँच सौ तिरासी मीटर ऊंचा है। यहाँ से होकर दिल्ली मुंबई के जो सड़क व रेल परिवहन है वो यहीं से गुजरते हैं थालघाट दर्रे से। आगे देखते हैं भोरघाट दर्रा। भोरघाट दर्रा जो है इसको देखते हैं, यह महाराष्ट्र राज्य के पश्चिम घाट श्रेणी में स्थित है। और देखिए दोस्तों, जो हमारा थालघाट था वहाँ से दिल्ली मुंबई की सड़क व परिवहन रेल परिवहन गुजरते थे और यहाँ से भोरघाट से क्या है पुणे बेलगांव के रेल व सड़क परिवहन इसी दर्रे से गुजरती है। दोस्तों पुणे बेलगांव रेल परिवहन व सड़क इसी दर्रे से गुजरती हैं। अब देखते हैं हम लोग पालघाट दर्रा। दोस्तों ये थालघाट, भोरघाट और पालघाट ये मोस्ट इंपॉर्टेंट दर्रे हैं, जरूर याद कर लीजिएगा। देखते हैं पालघाट, इसकी ऊंचाई 305 मीटर है। यह केरल के मध्य पूर्व में स्थित है। दोस्तों इसकी ऊंचाई 305 मीटर है। यह केरल के दोस्तों वो दो दर्रे थे महाराष्ट्र राज्य में और ये भी हमारा महाराष्ट्र राज्य में, थालघाट, भोरघाट और ये वाला पालघाट, यह केरल के मध्य पूर्व में स्थित है। यह नीलगिरी तथा अन्नामलाई पहाड़ी के मध्य स्थित है। दोस्तों यह नीलगिरी तथा अन्नामलाई पहाड़ी के मध्य स्थित है। दोस्तों जो आगे देखते हैं हम लोग चांगला दर्रा। दोस्तों सभी दर्रे पढ़े थे मगर ये चांगला दर्रा जो है इसको ज़्यादातर नहीं पढ़ाया जाता है, शायद पेपर में आ जाए, इसलिए मैंने इसमें आपको बताया बताना है। यह समुद्र तट से बावन सौ सत्तर मीटर की अधिक ऊंचाई पर स्थित महान हिमालय का यह दर्रा लद्दाख को तिब्बत से जोड़ता है। दोस्तों पाँच पाँच हज़ार दो सौ सत्तर मीटर की से भी अधिक समुद्र तल से ऊंचाई है इसकी और यह दर्रा महान हिमालय में है। यह दर्रा जो है लद्दाख को तिब्बत से जोड़ता है। और दो, दोस्तों जो चांगला दर्रा है ये वहाँ पर एक चांगला बाबा हैं जिनका मंदिर है, उन्हीं के नाम पर ये चांगला दर्रा है। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। धन्यवाद।